फाइवर के ऊपर न्यू अकाउंट बनाए और चाह रहे हैं आप कि आपको अच्छे से अच्छे ऑर्डर्स आएँ, तो किस तरह से आप अपनी गिग स्ट्रेटजी प्लान करनी चाहिए। सारे लोग ये तो आपको कह देते हैं कि साथ के साथ गिग्स आप पब्लिश करें, लेकिन ये नहीं बताते कि किस तरह से पब्लिश करने चाहिए। तो बेसिकली अगर आप let's say एक कैटेगरी के अंदर काम कर रहे हैं वर्डप्रेस वेबसाइट डिज़ाइन के अंदर, तो आपको क्या करना चाहिए कि जब आप एक गिग पब्लिश कर रहे हैं तो सब कैटेगरी के अंदर आपको नज़र आ रहा होगा कि आपको सिर्फ एक ही ऑप्शन मिलता है चूज़ करने का कि बिज़नेस वेबसाइट, राइट, या पोर्टफोलियो वेबसाइट या रेस्टोरेंट वेबसाइट या रियल एस्टेट वेबसाइट। तो आप क्या कर सकते हैं कि एक गिग आपने पब्लिश किया है बिज़नेस वेबसाइट की कैटेगरी सेलेक्ट करते हुए, फिर सेकंड गिग आप कोई और रॉकेट साइंस ना लगाएं, सेम उसी तरह के एक और गिग बनाएं लेकिन उसको सेकंड कैटेगरी के अंदर पब्लिश कर दें। इसी तरह से थर्ड कैटेगरी के अंदर पब्लिश कर दें, अ लिटिल बिट चेंज करके और थोड़े सी चीज़ों को चेंज कर दें, प्राइसिंग चेंज करें। इससे क्या होगा कि सारे कैटेगरीज के अंदर आपकी गिग की इंडेक्सिंग और रैंकिंग के चांसेस बढ़ जाएंगे।